तो whatsapp वालों आ जाओ। के लिए whatsapp के टॉप टेन अपकमिंग और हिडन फीचर्स, और अपकमिंग यानी कि कुछ आने वाले फीचर्स और कुछ फीचर्स आ चुके भी हैं, वो आपको पता भी नहीं है शायद।
नहीं, मैं नहीं मानता।
तो चलो फिर सब कुछ जान लेते हैं। मेरा नाम है इमरान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल EFA। पहला फीचर जो कि ऑलरेडी आ चुका है whatsapp बीटा यूजर्स के लिए, I think globally हो गया होगा, पता नहीं मुझे, देख लेना, जो कि है WhatsApp profile info new UI। पहले आप किसी भी प्रोफाइल में जाते थे, ग्रुप की या इंडिविजुअल प्रोफाइल में, तो स्क्वायर टाइप की डीपी आती थी और अभी आप देखेंगे कुछ इस तरह से आपको प्रोफाइल इन्फो यूआई मिल जाता है। सर्कल डीपी, नाम, नंबर और ऑडियो कॉल वीडियो कॉल का बटन मिल जाता है। नीचे की साइड में आपको वही सभी चीज़ें मिल जाती हैं। पहले के मुकाबले ये इंटरफेस जो न्यू यूआई है ये मुझे काफ़ी औसम लगा है। आपको कैसा लगा बताना ज़रूर। इसी तरह से आप ग्रुप में जाते हैं उसकी इन्फो में, तो वहाँ पर भी आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखता है। ऑडियो कॉल वीडियो कॉल के साथ साथ ऐड मेंबर का भी बटन आपको अलग ही मिल जाता है। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये जो नए फीचर्स है ना, ये whatsapp बीटा यूजर्स के लिए रोल आउट कर दिए गए हैं। स्टेबल वर्जन के लिए इक्का दुक्का ही लॉन्च किए गए होंगे। अगर आप बीटा वर्जन है तो अपडेट कर लेना प्ले स्टोर से। बीटा वर्जन यूज नहीं करते हैं तो डिस्क्रिप्शन चेक करना, वहां से आप WhatsApp बीटा प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं और ये क्या है, कैसे काम करता, पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट वाला फीचर जो है ना मुझे बहुत पसंद आया, जो कि whatsapp ने रोल आउट कर दिया है, जो कि डेस्कटॉप यूजर्स के लिए है स्टिकर स्टोर मेकर, यानी कि आप अपने पर्सनल स्टिकर बना सकते हैं। डेस्कटॉप में जाते हैं और स्टिकर वाले सेक्शन में जाते हैं, यहाँ पर क्रिएट का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर क्लिक करके आप किसी भी फोटो को आप एक स्टिकर बना सकते हैं, क्रॉप कर सकते हैं, बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं और उस पर आप कोई भी स्टिकर ऐड कर सकते हैं, इमोजी ऐड कर सकते हैं, टेक्स्ट लिख सकते हैं, ड्रॉ कर सकते हैं। इस तरह से आप नए नए स्टिकर डेस्कटॉप की मदद से बना सकते हैं। ये फीचर डेस्कटॉप के लिए तो रोल आउट कर दिया गया है, लेकिन जल्द ही मोबाइल यूजर्स के लिए भी ये फीचर रोल आउट किया जाएगा।
और और और।
और
हे रहा नहीं जाता।
स्टिकर की बात की तो एक और whatsapp ने नया फीचर रोल आउट किया गया है जो कि स्टिकर से ही रिलेटेड है। स्टिकर अगर आपको कोई भेजता है या आप किसी को भेजते हैं, आप उसको फॉरवर्ड करते थे पहले, तो पहले आपको टैप एंड होल्ड करना पड़ता था और यहां से आप फॉरवर्ड करते थे। बट आप अब स्टिकर के आगे ही आपको एक शॉर्टकट एरो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जैसे कि वीडियो या इमेज में होता था, जिसका नाम दिया गया है स्टिकर फॉरवर्ड शॉर्टकट। इस फीचर की मदद से आप सिर्फ एक दो क्लिक में ही स्टिकर को शेयर कर सकते हैं, फॉरवर्ड कर सकते हैं किसी को। नेक्स्ट ये वाला जो फीचर है ना मुझे बहुत पसंद आया, जो कि रोल आउट कर दिया गया और पर्सनली बोलूँ तो ये बहुत ज्यादा यूजफुल भी है। इस फीचर की मदद से आप किसी भी एक मैसेज की रिपोर्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप पहले किसी की रिपोर्ट करते थे तो आपको उसके पूरे अकाउंट की रिपोर्ट करनी होती थी। अगर किसी ग्रुप में कोई ऐसा वैसा मैसेज आया आपत्तिजनक तो पूरे ग्रुप की रिपोर्ट करनी पड़ती थी। बट अभी आप उस एक पर्टिकुलर मैसेज की रिपोर्ट कर सकते हैं जो मैसेज आपत्तिजनक है, चाहे वो ग्रुप में आया हो या किसी इंडिविजुअल चैट की तरफ से आपके पास आया हो। सिंपली आपको उस मैसेज पर टैप एंड होल्ड करना है और थ्री डॉट पर जाना है। यहाँ पर आपको रिपोर्ट का ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ से रिपोर्ट कर सकते हैं और यहाँ पर टिक लगा के ब्लॉक कॉन्टैक्ट यानी कि उस कॉन्टैक्ट को भी ब्लॉक कर सकते हैं, चाहे वो ग्रुप हो या कोई कॉन्टैक्ट हो। अब इसका फायदा क्या होगा, वैसे तो एंड टू एंड इंक्रिप्शन की वजह से whatsapp उस मैसेज को रीड तो नहीं कर सकता, लेकिन बहुत पहले मैंने बताया था, ऐसी रिपोर्ट निकल के आई थी कि WhatsApp artificial intelligence learning machine पर काम कर रहा है, जिससे कुछ ऐसे आपत्तिजनक जो वर्ड्स होंगे या पोर्नोग्राफी होंगे, पोर्नोग्राफी से रिलेटेड कुछ ऐसे वर्ड होंगे, उसको ये लर्निंग मशीन ऑटोमेटिकली स्कैन कर लेगी, उसको पता चल जाएगा कि ये आपत्तिजनक है या हमारी पॉलिसी से ये मैच नहीं खाता है, तो उसके खिलाफ एक्शन लिया जा सकता है। फिर भी ध्यान रखना कि एंड टू एंड इंक्रिप्शन है, इसलिए मैन्युअली ह्यूमन आदमी कोई भी उसको रीड नहीं कर सकता, कितनी भी रिपोर्ट हो, बट एक्शन जरूर लिया जा सकता है। वैसे मैं आपको बता दूं, एक दो वीडियो मैंने और बनाई थी जिसमें whatsapp के अपकमिंग फीचर्स के बारे में बताया था। उनमें से कुछ फीचर्स तो आ गए, बट कुछ फीचर्स अभी भी नहीं आए हैं, तो उन फीचर्स को मैंने इस वीडियो में इंक्लूड नहीं किया है ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। बट आपको नहीं पता है कौन से वो फीचर्स हैं तो आप वो भी वीडियो देख लेना। दोनों वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में या डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। नंबर पांच, ये फीचर भी रोल आउट कर दिया गया है जो कि बहुत ज्यादा यूजफुल है। अंडू whatsapp स्टेटस,
क्या बोला तूने?
स्टेटस नहीं होता है, whatsapp स्टेटस अपलोड। क्या होता है, जब भी आप whatsapp स्टेटस अपलोड करते हैं और गलती से कुछ ऐसा वैसा अपलोड कर दिया तो, तो आपकी लग गई। और जब तक आप उस स्टेटस को डिलीट करने जाते हैं, पहले थ्री डॉट पर जाते हैं, फिर वहां पर क्लिक करते हैं और फिर डिलीट करते हैं, तब तक भैया एक दो लोग देख लेते हैं, तो फिर आपकी तगड़ी वाली लग जाती है।
भाई भाई
बट इस फीचर की मदद से क्या होगा, जैसे आपने whatsapp स्टेटस अपलोड करा, आपको लगा भाई यार गलती से हो गया ये तो, तो नीचे अंडू का ऑप्शन मिल जाएगा, अंडू पर क्लिक करेंगे तो वो पब्लिश होने से पहले डिलीट हो जाएगा ससुरा। तो ये मुझे अच्छी चीज़ लगी। बट अंडू वाला जो पॉपअप है ना, इक्का दुक्का सेकेंड्स के लिए आता है, मुझे लगता है थोड़ा सा पाँच छः सेकेंड्स के लिए आना चाहिए, है कि नहीं? आपको ये फीचर मिला या नहीं कमेंट करके बताना, और आप क्या whatsapp बीटा यूजर हैं, हैं या नहीं कमेंट करके जरूर बताना। Next, WhatsApp new sticker packs. WhatsApp ना नए नए स्टिकर पैक्स रोल आउट करता रहता है, शायद आप इससे वाकिफ नहीं है तो आपको बता दूं, नए स्टिकर पैक रोल आउट किए गए हैं जो कि एनिमेटेड भी हैं कुछ इस तरह के, और जो काफी औसम है, प्यारे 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 से भी हैं, बट मैं कहूंगा इतने ज्यादा अच्छे नहीं लगते हमें जितने प्ले स्टोर पर हमें ऑलरेडी एप्लीकेशन प्रोवाइड कर देते हैं। ओके, अब जो फीचर आपको बताने वाला हूं ये रोल आउट नहीं किए गए, ये अंडर डेवलपमेंट यानी कि लॉन्च होने वाले हैं, अपकमिंग फीचर्स हैं, जो कि पहला फीचर है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है, आएगा एंड ग्रुप। अब whatsapp के पास इतना कंट्रोल है कि वो किसी भी ग्रुप को एंड कर सकता है। पहले ये शक्ति whatsapp के पास नहीं थी, लेकिन अब वो किसी भी ग्रुप को एंड कर सकते हैं अगर उनको लगा कि इस ग्रुप में ऐसा कुछ भी आपत्तिजनक है या हमारी पॉलिसी से मेल नहीं खाती है या मल्टीपल लोगों ने रिपोर्ट की हो उस ग्रुप की। नेक्स्ट अपकमिंग फीचर है whatsapp कम्युनिटीज, और ये ना वाकई में काफी पावरफुल और तगड़ा वाला फीचर होगा अगर इसको रोल आउट कर दिया जाएगा। अब तक का तगड़ा होगा। कम्युनिटीज यानी कि ये ग्रुप जैसा होगा बट ग्रुप नहीं होगा। ग्रुप में आप ढाई सौ लगभग आई थिंक दो सौ छप्पन ऐसे ही ऐड कर सकते हैं मेंबर, बट कम्युनिटीज में हजारों लोग ऐड हो सकते हैं। और यहाँ पर एक मतलब कम्युनिटीज ना लाइक बहुत सारे लोग यहाँ पर पॉडकास्ट की तरह यहाँ पर बात कर सकते हैं और काफ़ी सारी एक्टिविटीज मिलेंगी यहाँ पर, काफ़ी सारे कंट्रोल मिलेंगे और एडमिन, मॉडरेटर, ये सभी चीज़ें यहाँ पर होंगी। लाइक मुझे लगता है कि जैसे टेलीग्राम चैनल होता है शायद वैसा होगा या नहीं होगा, ये मैं मुझे पर्सनल ऐसा लगता है। टेलीग्राम चैनल तो भाई अलग ही चीज़ है वो, बट कम्युनिटीज़ क्या होने वाला है, काफ़ी तगड़ा होने वाला है और ये फीचर जल्द ही रोल आउट किया जा सकता है, इस पर हालांकि काम चल रहा है। नेक्स्ट ग्लोबल वॉइस मैसेज, ये भी काफ़ी यूजफुल होगा जो कि अपकमिंग फीचर है। इस फीचर के आने के बाद आप वॉइस मैसेज को as a pop up pop up यानी कि आप वॉइस मैसेज भी सुनते रहेंगे और अपने फोन में आपको जो कुछ करना है वो भी करते रहेंगे। Like PIP picture in picture mode में जैसे वीडियो देखते हैं और इसके अलावा कुछ और कर सकते हैं। इसी तरह से whatsapp वॉइस मैसेज आपको आता है तो उसको आप प्ले कर सकते हैं और वो पॉप अप प्ले होता रहेगा और आप कुछ भी इसके अलावा एक्टिविटी जो भी करना चाहते हैं कर सकते हैं, है ना। यूजफुल होगा, कमेंट करके जरूर बताना। ये भी फीचर आपको जल्दी मिलने वाला। लास्ट वाला फीचर शायद आप में से काफी लोगों को तो बहुत तगड़ा लगेगा, delete for every one feature. पहले इसकी जो लिमिट थी ना डिलीट फॉर एवरी वन की, वो सिर्फ आठ मिनट की थी। आठ मिनट के बाद उसको आप डिलीट फॉर एवरी वन नहीं कर सकते थे। उसके बाद बढ़ाकर इसको कर दिया था 68 मिनट, यानी कि एक घंटा आठ मिनट। लेकिन गाइस अब इस फीचर की जो लिमिट है वो बढ़ाकर की जा रही है सात दिन आठ मिनट। आठ मिनट रहेंगे शायद, मुझे लगता है ये whatsapp का कुछ लकी नंबर या कुछ सिस्टम होगा, बट आने वाले वक्त में डिलीट फॉर एवरीवन की जो लिमिट है वो सात दिन आठ मिनट होगी। मतलब पांचवें छठे दिन या सातवें दिन आप मैसेज भेजकर डिलीट करना चाहते हैं डिलीट फॉर एवरीवन की मदद से, तो आप कर सकते हैं। नेक्स्ट खत्म हो गया यार, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना, ऑल पर क्लिक करना ताकि ऐसी मजेदार कमाल की वीडियोस आपको मिलती रहे। वीडियो को लाइक कर दो यार, अगर नहीं किया है, पैसे नहीं लगते सब्सक्राइब और लाइक के। आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको सबसे ज्यादा कौन सा यूजफुल फीचर लगा और आप खासकर किस फीचर का इंतजार करेंगे। बाकी आप मेरी नई वीडियो का इंतजार करिए क्योंकि मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। लव यू, बाय बाय और टेक केयर।